हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो श्यूर लेर्णिंग फॉर मोर अपडेट्स यू कन अल्सो लोग इन टो वेबसेट www.shualearning.in तो फ्रेंट्स इस वीडियो में मिले गुड न्यूस आप सब लोगों के लिए मैं लाया हूँ वो सुप्रीम कोट की तरफ से हैं और जेए के स्टुडेंट्स के लिए तो गाइस यहाँ पर मेरे पर से एक न्यूस आर्टिकल है और जैसा कि आप देख रहे हैं यह अपडेट सब्सक्राइब कर लिए और साथी बैल आइकन भी प्रेस कर दीजिए और यह पढ़ते हैं इसमें लिखा क्या है तो सुप्रीम कोट ऑन मंडे प्रोविजिनली अलाउट कैंडिडेट्स वह और अब अपर एज लिमिट ऑफ 25 यर्स तो अपियर इन डा आयाइटी जेए में अड़िज लिए हैं जो पहले इज लिमिट के उसमें आते थे वह आयेटी जेए मैंस का और एडवन्स का एग्जामिनेशन सकते हैं और यहां पे पूरी डिटेल इस आर्टिकल में ऐसे लिखी वह है और the candidates who are 25 years of age and above shall be entitled to apply and appear in the J.E.Mains 2019 and J.E.Advance 2019 examination. If they are allowed to appear in the said examination they shall take the examination provisionally subject to the final outcome of these matters the bench said. तो वाइस यह आपके लिए good news है यह court ने N.T.E. को भी direction दे दिये कि वो इस बार से यानि 2019 से J.E.Main और एडवांस की examination में अपना पोर्टल जो है एक हफ्ते देग ऊपन रखेंगे और उसमा सारे candidates apply कर सकते हैं जो 25 से अबाव के हैं उपर के वो भी the court directed the National Testing Agency to keep its portal open for a week to enable candidates to apply for the J.E.Main 2019 and J.E.Advance 2019 तो वाइज यह बहुत अच्छी न्यूज है स्टुडेंट्स के लिए जो सोसते थे कि हमारी अभी हम overage हो गए हैं उसके लिए तो नहीं आप apply कर सकते हैं पोर्टल खुला रहेगा और आप अपनी डिटेल से उसमें भरके apply कर सकते हैं और examination भी दे सकते हैं तो वैस इस न्यूज में इतना ही मिलते हैं नहीं वीडियो में ऐसी नहीं जानकारियों के साथ और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज इसे ऐसी रेगल अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लिए और सा कि हमारी कोई अपडेट्स आए तो आपके फोन पर notification आ जाए मिलते हैं नहीं वीडियो में इसी नहीं जानकारियों के साथ तब तक के लिए नमस्कार